हेलो एवरिवान आज हमारी इस वीडियो का टॉपिक है क्रेक्टर प्रिंटर्स क्या होते हैं क्रेक्टर प्रिंटर्स वो होते हैं जो एक टाई में एक क्रेक्टर को प्रिंट करते हैं इनकी स्पीड लाइन प्रिंटर से कम होती है और इनकी स्पीड को CPS यानी क्रेक्टर पर सेकिंड में मापा जाता है Dot Matrix Printer और Deasy Wheel Printer इसके उधारण है सबसे पहले हम पढ़ते है Dot Matrix Printer जिसे हम DMP भी कह सकते है Dot Matrix Printer को 1970 में इंट्रोड्यूस किया गया था ये Printer आपके सबसे पुरानी प्रिंटिंग टक्नीक के उपर आधारित है इसमें एक टाइम में एक क्रेक्टर प्रिंट होता है और इसमें क्या होता है? फिक्स नंबर ओफ पिंस लगी होती है एड के अंदर पिंस होती है और हर क्रेक्टर जो है वो एक dot की form में प्रिंट होता है ये देखिये ज़से आपके ध्यान से अगर आप किसी printing का इसका dotmatics प्रिंटर का कोई paste देखो गया तो उसमें पैट्रन आपको dot की form में दिखाइए देगा अगर आप देखो तो सबसे अच्छा इसमें different types of font हम print कर सकते हैं, यह इसकी advantage भी कह सकते हैं, bidirectional होते हैं, means, dhvidishatmak, यानि दोनों direction में यह printing कर सकते हैं, left to right और right to left, जैसे एक line आपकी left to right print हो रही है, तो next आपकी right to left, इस तरह प्रिंटिंग होती है, और इसकी इनकी जो printing printing speed varies करती है, वो 200 से 500 characters per second के बीच में हो सकती है, इनकी speed काफी slow होती, और यह सस्ते होते हैं, और इनका operating का जो खर्चा है, वो भी कम होता है, अब देखिए इनकी disadvantage क्या है, कि इसे ब्लैक और बाइट प्रिंटिंग कर सकते हैं, इनकी जो printing quality होती है, वो low से medium तक होती है, और line और page printer की तुलनामी इनकी speed भी slow है, और अगर हम printing quality को देखें, तो वो काफी low to medium ही है इनकी, तो यह क्या है कुछ disadvantage भी है इनकी, लेकिन ज्यादा तर government जो works होते हैं, उनमें dot matrix printer यूज़ किया जाता है, ओके गाईस, गाईस, अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो आपके लिए helpful लबी हो, तो प्लीज लाइक, share और subscribe जरूर करिएगा, thank you